नमस्कार दोस्तों, true IAS and PCS में आप सभी का स्वागत है। Vision IAS current affair monthly series को अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज से एक नई सीरीज से। और दिसंबर 2021 की मैगजीन जो है वो लेटेस्ट अपलोडेड है विजन की, जो अभी तक अवेलेबल है विजन की साइट पर। तो चलिए इस मैगजीन को कवर करते हैं, टॉपिक बाय टॉपिक हम लोग सारी चीज़ें देखते चलेंगे। तो सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं विजन की मैगजीन में पॉलिटी एंड गवर्नेंस का जो सेक्शंस होता है वो सबसे पहले होता है। तो आइए देखते हैं पॉलिटी एंड गवर्नेंस की सीरीज़ में हमारा टॉपिक आज का है क्या डिस्कशन करने के लिए। दोस्तों हर मंथ हम जो है इसकी मैगजीन जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कवर करेंगे। तो मैं आपको डायरेक्ट जो है वो मैगजीन से ही पढ़वाऊंगा ताकि जो है आपको दिक्कत ना आए कि पीडीएफ में जो है आपको कुछ और वर्ड लिखा हुआ है, फिर आप बगल में मैगजीन लेकर बैठे हुए हैं तो आपको कुछ और दिक्कत हो रही है। तो आप एक काम करिए, या तो इसकी पीडीएफ को एक दूसरे टैबलेट या फ़ोन में या लैपटॉप में खोलकर बैठ जाइए ताकि आप इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को जो है वो देख सकें जो कि मैं बता रहा हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप इसकी एक कॉपी ज़रूर मेंटेन करिएगा ताकि आप जो शॉर्ट कीवर्ड्स या एक्स्ट्रा जो भी हम डिस्कशन करें तो आप शॉर्ट में जो है इसकी समरी लिखते चलें। फिर जैसे ही आपका एक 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 टॉपिक करके ख़त्म हो जाए तो बुलेट पॉइंट सिर्फ जो है आप एक ए फोर शीट पर जो है जो 10 12 20 बुलेट पॉइंट होंगे आप सिर्फ उनको रिवाइज कर सकें और आपका वो टॉपिक जो है हमेशा हमेशा के लिए ओवर हो जाए। ठीक है, तो इस मैगजीन के साथ आप ये कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको कॉपी का बताया, पीडीएफ का बताया। पीडीएफ अगर नहीं है तो बेटर तो ये होगा कि वैसे मैं आपसे सजेस्ट करूंगा कि आप एक हार्ड कॉपी जो है विजन की बगल में लेकर बैठिए। मतलब इस मैगजीन को जैसे हम लोग पीडीएफ से पढ़ रहे हैं, आप इसकी एक प्रॉपर प्रिंट आउट फॉर्मेट में एक मैगजीन को निकाल कर बैठिए। जो भी हम करते चलेंगे तो आपको पता रहेगा इंडेक्स में हमारे कौन कौन से टॉपिक जो हैं वो होते चले जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बहुत कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से स्टार्ट करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी टाइम नहीं लगाएंगे कि बोलते ही चले जा रहे हैं, मैगजीन को टाइम पर ख़त्म भी करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पॉलिटी एंड गवर्नेंस की जो सीरीज़ है उसमें हमें जो है छः ब्रॉड टॉपिक्स देखने को मिलेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, और सातवां जो टॉपिक है उसके कुछ सब पार्ट्स हैं, ये छोटे-छोटे आर्टिकल्स हैं जो कि यहाँ पर कवर करे गए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं आज हमारे डिस्कशन में बास्केट के लिए balance of rights and duty. तो इस टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं बैलेंस एंड राइट्स की ड्यूटी के आर्टिकल में हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो टॉपिक है, जो राइट्स एंड ड्यूटीज़ का बैलेंस करने की जो बात करी जा रही है, यहाँ पर एक्चुअली बात हो रही है फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ की। कंटेक्स्ट देखिए ये है, हाल ही में हमारे यूनियन लॉ मिनिस्टर ने एक कॉन्फ्रेंस के दौरान ये पॉइंट आउट करा कि अगर हमें अपने देश की प्रोग्रेस करनी है तो एक बैलेंस इस्टेब्लिश करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। किसके बीच में? राइट्स एंड ड्यूटीज़ के बीच में, यानी कि फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बीच में। ऐसी बात उन्होंने ये बोली कॉन्स्टिट्यूशन डे की जब सेलिब्रेशन हो रही थी उनकी कॉन्फ्रेंस के दौरान। तो दोस्तों दो चीज़ें मैं आपसे जो है वो चाहूँगा, आप कमेंट बॉक्स में नीचे ये बताइए कि करंट हमारे यूनियन मिनिस्टर जो है, यूनियन लॉ मिनिस्टर जो है वो है कौन, और कॉन्स्टिट्यूशन डे जो है हमारे देश में कब मनाया जाता है। ये आपकी ड्यूटी है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से इसका आंसर दीजिएगा।
अब अगर हम लोग एक रिलेशन जानने की बात करें राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में, तो बिल्कुल बेसिक एस्पेक्ट से अगर हम लोग शुरू करें तो हमें क्या जानने को मिलेगा। देखिए, कोई भी समाज हो, कोई भी कंट्री हो, कोई भी सिविलाइजेशन हो, राइट्स और ड्यूटीज़ यानी कि फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ बहुत फंडामेंटल इंपॉर्टेंट जो है रोल प्ले करते हैं पर्सन की लाइफ में। क्योंकि राइट्स दोस्तों है क्या, राइट्स एक क्लेम होते हैं। क्लेम मतलब क्या, आपका एक अधिकार है जो कि आप क्लेम करते हो कि हाँ ये चीज़ मुझे मिलनी चाहिए। ये एक इंडिविजुअल की फंक्शनिंग के लिए, उसकी वेलबींग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। किसी भी सोसाइटी, किसी भी कंट्री, किसी भी गली मोहल्ले में वो रह रहा हो, वहाँ पर माने जाते हैं। क्योंकि अगर किसी ने इंसानी रूप में जन्म लिया है तो एज अ ह्यूमन बीइंग उसकी एग्जिस्टेंस और उसकी डेवलपमेंट के लिए कुछ राइट्स ज़रूर से उसका समाज और उसकी स्टेट यानी कि उसकी कंट्री जो है वो उसको प्रोवाइड करे। तो ब्रॉडली आपको पता होगा तीन तरीके के राइट्स की हम लोग बात करते हैं। पर्सन की लाइफ में उसको इकोनॉमिक राइट, सोशल राइट और कल्चरल राइट जो है वो मिलने चाहिए। इसको ई एस सी राइट्स या फिर मेरे को जो बेटर लगता है social, economic, cultural, S E C, sec rights भी आप बोल सकते हो शॉर्ट में याद करने के लिए। इस, इन सारे राइट्स को, इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल राइट्स को हर एक समाज और हर एक स्टेट की गवर्नमेंट जो है वो रिकॉग्नाइज करे, ऐसा माना गया है। लेकिन आपको भी पता है कि करती तो है नहीं हर एक स्टेट। अब जैसे आप यहाँ पर जो राइट्स की हम लोग बात कर रहे हैं, अब नॉर्थ कोरिया में या फिर अगर आप बात करें चाइना के किसी किसी रीजन्स में जो उइगुर्स मुस्लिम के साथ जैसा कि ट्रीटमेंट होता है और नॉर्थ कोरियंस के साथ जैसा कि ट्रीटमेंट होता है, वहाँ पर तो उनके लिए ये जो हम लोग राइट्स तो छोड़ दीजिए, इनकी ये जो कैटेगरी है सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल राइट, कोई भी एक डायमेंशन जो है वो तक उनको आज तक देखने तक को नहीं मिली है, एंजॉय करने तक को नहीं मिली है, ठीक है। लेकिन दोस्तों फिर भी ऐसा माना जाता है नॉर्मल डेमोक्रेटिक सेटअप में, मतलब जिन जिन देशों में डेमोक्रेसी है वहां पर इन सभी राइट्स, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स को जो है हमारा समाज, हमारी सोसाइटी रिकॉग्नाइज करती है सोशल और एथिकल प्रिंसिपल्स की मदद से, और स्टेट यानी कि सरकार उसको रिकॉग्नाइज करती है लीगल क्लेम्स की मदद से। कहने के मतलब, कहने का मतलब ये है अगर आपके राइट्स का वॉल्यूशन होता है तो स्टेट जो है लीगल इन्फोर्समेंट जैसे कि पुलिस है, लॉ है, इन सब का यूज़ कर कर आपके राइट्स को एनफोर्स करवा सकती है, आपको जो भी हानि पहुंची है उसकी भरपाई करी जा सकती है। ऐसी सोसाइटी में यह माना जाता है सर्टेन राइट्स जो हैं वो इंडिविजुअल की फ्रीडम के लिए, उसके एग्जिस्टेंस के लिए, और क्योंकि वो इंसानी रूप में उसने जन्म लिया है तो ये उसका एक एंटाइटलमेंट है, तो ऐसे किसी किसी सोशल और एथिकल प्रिंसिपल्स को हमारी सोसाइटी जो है वो रिकॉग्नाइज करती है। हमारे राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में ये रिलेशन है। एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अब अगर राइट्स अगर मेरे पास हैं तो ऐसा एंशिएंट टेक्स्ट से ही हमारे जो है रिकॉग्नाइज करा जाता है। एंशिएंट टेक्स्ट मतलब क्या, जैसे एंशिएंट प्रिंसिपल्स आप मान लीजिए, रीटा, ये आप एग्जाम्पल जो है यूज कर सकते हैं दोस्तों कि जो फंडामेंटल राइट्स और ड्यूटीज़ का जो कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट है उसका हमें एंशिएंट पास्ट में जाने को अगर कोई झलक देखने को मिले तो हमें कहाँ देखने को मिलती है। ये बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, मुझे काफ़ी अच्छा लगा एग्जाम्पल।
रीटा, रीटा मतलब क्या? नेचुरल ऑर्डर और ट्रुथ के बेसिस पर हमारे जो वेदास हैं, वेदास में प्रिंसिपल्स को रिकॉग्नाइज करा गया, धर्म के प्रिंसिपल्स को, यानी ड्यूटी के प्रिंसिपल को, कि पर्सन जो है अपने कर्तव्यों का पालन करे और उसके एक्शंस में वो चीज़ दिखनी चाहिए, ऐसा माना गया है वेदास में। और ये चीज़ किसके बेसिस पर बोली गई है? नेचुरल ऑर्डर और सच्चाई के बेसिस पर जो है बोला गई है, यानी रीटा टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ये बोली गई है। कहने का मतलब क्या है, देखो राइट्स हमेशा अपने साथ ना ड्यूटीज को इनवाइट करते हैं। अगर आपको कोई अधिकार दिए गए हैं तो उसको फॉर ग्रांटेड मत लो। ये चीज हर एक एस्पेक्ट पे लागू होती है, हमारी पर्सनल लाइफ पर भी, या फिर अगर हम लोग कंट्री लेवल पर बात करें एज अ सिटीजन उस लेवल पर भी, कि हमारे राइट्स के साथ कुछ ड्यूटीज, कुछ ऑब्लिगेशन जरूर जुड़ी हुई जुड़ी हुई होती है। जैसे हर एक पर्सन की ऐसा माना जाता है, माना क्या जाता है, ऐसा होना भी चाहिए कि उसके पास अपने राइट्स के अलावा सर्टेन ड्यूटीज होती हैं जो कि उसको कर्तव्य का पालन निभाना चाहिए दूसरे इंडिविजुअल्स के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने देश के प्रति और दूसरे इंसानों के साथ वो इंसानियत दिखाए। ये सब कुछ एक सोसाइटी का पार्ट है और नॉर्म्स का पार्ट है। अब नॉर्म्स क्या होते हैं दोस्तों? नॉर्म्स देखिए, रिटर्न या फिर अनरिटन रूल्स होते हैं जो कि हर एक सोसाइटी के मेंबर से एक्सपेक्ट करे जाते हैं कि वो इन नॉर्म्स का पालन करेगा और एक जिस जगह पर वो रह रहा है वो अपनी एग्जिस्टेंस को एक अच्छी वेलबींग में कन्वर्ट करेगा और दूसरों की एग्जिस्टेंस को भी ये देखेगा कि उनको किसी प्रकार की हानि, एक्सप्लॉयटेशन या उनके राइट्स का डिटोरिएशन ना हो रहा हो। ठीक है, तो ये तो हमने बहुत बेसिक एस्पेक्ट जो जाना कि एक तरीके से कि राइट्स और ड्यूटीज जो है वो किस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं और उनके बीच में, उनके बीच में एक बैलेंस जो है वो राइटर जो है हमें उस फ्लो में लेकर जाने की कोशिश कर रहा है। अभी और डिटेल से समझेंगे, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बार हम लोग जान लेते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किस किस प्रकार के फंडामेंटल राइट्स हमें देखने को मिलते हैं। ये तो बहुत बेसिक एस्पेक्ट पे आपको पता होगा, छह प्रकार के फंडामेंटल राइट्स जो है हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहले राइट टू इक्वालिटी जो कि आर्टिकल 14 टू 18 में दे रखा है, यहाँ आप बगल में फोटोज में देख सकते हैं। राइट टू फ्रीडम आर्टिकल 19 से लेकर 22, right against exploitation 23 to 24, right to freedom of religion 25 to 28, cultural और एजुकेशनल राइट 29 टू 30 और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज यानी कि आर्टिकल 32। दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो है ना, इसके अंदर एक पार्ट होता है जिसको हम लोग कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिट्स। रिट्स मतलब पांच प्रकार की, अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हो जाएं तो कोर्ट आपके फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करके जो आपका वॉयलेशन हुआ है उसको फंडामेंटल राइट्स का उसको दोबारा एनफोर्स करवाने के लिए रिट्स जारी करता है। ठीक है, ये टर्म आपने अक्सर जो है लक्ष्मीकांत की बुक्स या बेसिक बुक्स में सुनी होगी। पांच प्रकार की दोस्तों बेसिक रिट्स होती हैं, habeas corpus, mandamus, certiorari, quo warranto, prohibition. ठीक है, तो ये जो रिट्स है इसको heart and soul of the constitution कहा गया है। ध्यान से सुनिएगा, इस फंडामेंटल राइट को, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को heart and soul of the constitution कहा गया है कि ये हमारे संविधान का दिल है और आत्मा है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कमेंट बॉक्स में, ये स्टेटमेंट, ये जो टिप्पणी है, ये किसने करी थी, जरूर से बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो आ-, अभी तक आपके लिए तीन टास्क हो गए हैं बताने वाले। एक आपको यूनियन लॉ मिनिस्टर का नाम बताना है, कॉन्स्टिट्यूशन डे कब आता है ये बताना है, और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को heart and soul of the constitution किसने कहा था, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखें तो ह-, हम लोग फंडामेंटल ड्यूटी को अगर देखें तो फंडामेंटल ड्यूटी जो है दोस्तों वो हमें पार्ट फोर ए ऑफ the constitution में देखने को मिलती है। पहली जो दस हैं वो फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में इंट्रोड्यूस करी गई थी। आप मुझे बताइए फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट जो है वो कौन से प्रधानमंत्री के कार्यकाल में आया था, उस दे-, उस टाइम पर हमारे देश में प्रधानमंत्री थे कौन? 1976 में फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट से दस फंडामेंटल ड्यूटीज डाली जाती है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और ग्यारहवीं फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 से डाली जाती है। तो फंडामेंटल ड्यूटीज जो हैं दोस्तों आर्टिकल 51 ए में दे रखी हैं, और जो फंडामेंटल राइट्स जो हैं दोस्तों वो मैं आपको बताना चाहूंगा पार्ट थ्री के अंदर गिवन है, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे इस चीज को। तो ये फंडामेंटल ड्यूटी है क्या? पहली कि हर कोई, मतलब ये एक प्रकार से ड्यूटी है, अ, सिटीजन से एक, अ, आह्वान करा जाता है कि आप इन कर्तव्य का पालन करिए, क्योंकि आपको राइट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड कर रखे हैं। तो as a citizen, as a नागरिक ऑफ, अ, इंडिया आपकी कुछ जिम्मेदारी बनती है अपने देश को लेकर, अपने देश के, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर, कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स को लेकर, ठीक है। तो सबसे पहला है कि हर कोई कॉन्स्टिट्यूशन के आइडल्स को अपने नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम के, अ, जो है उसको रिस्पेक्ट करे और कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा स्टैब्लिश करे गए इंस्टीट्यूशंस को अवॉइड करे, उसका पालन करे, उसकी रिस्पेक्ट करे। दूसरा, नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पर जो भी आइडल्स हमारे जो, अ, फ्रीडम लीडर्स ने देखकर, देखे थे उससे इंस्पिरेशन लेकर आज के टाइम पर यूथ अपने आप को डेवलप करे और पूरी कंट्री में उन आइडल्स का जो है वो पालन हो, उल्लंघन ना हो, ठीक है। हमें मतलब अपने एंशिएंट, अ, जो, अ, इंडियन नेशनल मूवमेंट के जो लीडर्स हैं उनसे कुछ ना कुछ सीख जो है लेनी चाहिए ताकि हम अपने स्टेट को एक वेलफेयर स्टेट बना सकें, ठीक है। उसके बाद तीसरी फंडामेंटल ड्यूटी हमारे सामने है कि हम लोग जो है अपहोल्ड करें अपने देश की सॉवरेनिटी, यूनिटी और इंटेग्रिटी को। नेक्स्ट, हम लोग अपनी कंट्री को डिफेंड करें और नेशनल सर्विस अगर जैसे देश को ज़रूरत है यूथ की कंट्री में सर्व करने के लिए, कोई वॉर की सिचुएशन आ गई, आपदा आ गई, तो अगर स्टेट को हमसे सपोर्ट चाहिए तो we should be ready to, uh, give our service and willing to sacrifice for our nation. उसके बाद हार्मनी मतलब भाईचारा और ब्रदरहुड को प्रमोट करा जाए सारे लोगों के बीच में और उसमें कोई भेदभाव ना करा जाए कि रिलीजियस, लिंग्विस्टिक, रीजनल या डाइवर्सिटी के बेसिस पर हम लोग जो है वो भेदभाव कर रहे हैं कि नहीं हम तो सिर्फ दिल्ली वालों की मदद करेंगे, हम तो सिर्फ हरियाणा वालों की मदद करेंगे, ऐसा नहीं। आपको जो है भाईचारा इस देश में किसी भी बाउंड्री को तोड़ते हुए वो है वो प्रमोट करना है। और स्पेशली यहाँ पर एक बात और बोली गई है कि विमेन की डिग्निटी को इंश्योर भी करा जाए, ठीक है। नेक्स्ट, हमारा जो इतना ऐतिहासिक रिच हेरिटेज रहा है कल्चर का, कॉम्पोजिट कल्चर का, उसको हम लोग वैल्यू करें और उसको प्रिजर्व करें। उसके बाद हम लोग अपने नेचुरल एनवायरनमेंट को जो है वो प्रोटेक्ट करें। यहाँ पर देखिए नेचुरल एनवायरनमेंट में मतलब क्या, forest, lakes, wild life, river, इन सबको जो है लिविंग क्रीचर्स के लिए हमारा कंपैशन होना चाहिए, उनकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी जो है हर एक भारतीय को लेनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बोल रखा है जो कि एच पॉइंट आपको दिख रहा होगा राइट हैंड साइड में, साइंटिफिक टेम्पर, ह्यूमनिज्म और स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी और रिफॉर्म। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो अंधविश्वास है उससे बाहर निकलकर एक साइंटिफिक टेम्पर जो है हिंदुस्तानी को डेवलप करना चाहिए, ये भी एक फंडामेंटल ड्यूटी का पार्ट है। नेक्स्ट, हम लोग पब्लिक प्रॉपर्टी को सेफगार्ड करें और ये कोशिश करें कि वॉयलेंस किसी भी प्रकार में ना हो, कि जान माल की हानि ना हो देश के अंदर। फिर एक रिक्वेस्ट ये भी करी गई थी फंडामेंटल ड्यूटी में कि सारे सिटीजन्स को जो है वो एक्सीलेंस की तरफ बढ़ते चले जाना है। हर एक स्फीयर में जो इंडिविजुअल, हर एक एरिया में जो इंडिविजुअल काम कर रहा हो उसको हाईएस्ट लेवल ऑफ अचीवमेंट जो है वो अपनी लाइफ में अचीव करनी है। कहने का मतलब ये थोड़ा सा ये एक मोटिवेशनल बात है। तो आप जब भी एग्जाम में एथिक्स के आंसर में कोई भी ऐसी चीज़ लिखो ना कि हमें लगातार बढ़ते चले जाना है, या फिर ऐसे के अंदर अगर आप कोई फिलोसफिकल चीज़ यूज़ करो तो ये वाले फंडामेंटल ड्यूटी का आप ज़रूर से इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ तक तो देखिए दोस्तों, जो फंडामेंटल ड्यूटी थी वो तो जैसे कि मैंने आपको बताया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से आ गई थी। ये जो लास्ट वाली है के वाली, कोई भी ऐसा पेरेंट या गार्जियन जो हो उस आ, उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो जिस बच्चे की देखभाल कर रहा हो वो उसको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करे ताकि वो सही शिक्षा ले सके, और स्पेशली उसको एजुकेशन जो है वो इंश्योर करनी चाहिए अपने वार्ड या फिर अगर वो मतलब बच्चे के लिए अगर वो पेरेंट है या उसका गार्जियन है, स्पेशली जब वो six to fourteen years of age के बीच में हो, मतलब छः से चौदह साल के हो, छः से चौदह साल की एज के बीच में हो, और ये वाली बात राइट टू एजुकेशन से रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं आगे। और एक और बात आप याद रखिएगा, ये लास्ट वाला पॉइंट है जो दोस्तों वो डाला गया था एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 से। ठीक है, तो अब हमारे पास है डिस्कशन करने को राइट्स और ड्यूटीज का स्टेटस क्या है प्रेजेंट इंडिया में। ठीक है, इसको डिस्कस करते हैं। अब अगर कंटेम्प्रेरी टाइम की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो हमारा भारत का जो संविधान है वो एक मेन डॉक्यूमेंट है जो कि एग्जॉस्टिव तरीके से फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज को है वो एक्सप्लेन करता है, डिफाइन करता है। जैसे कि पार्ट थ्री जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके अंदर फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया हुआ है। पार्ट फोर ए में फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में बताया हुआ है कि ऐसी कोर ड्यूटीज जो हर एक हिंदुस्तानी को जो है परफॉर्म करनी है इस देश को बेटर बनाने के लिए, अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए और दूसरे फेलो सिटीजन्स की लाइफ को बेटर बनाने के लिए। कुछ राइट्स दोस्तों जो हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट तो है लेकिन वो फंडामेंटल राइट नहीं है, वो पार्ट थ्री के बाहर है। जैसे राइट टू प्रॉपर्टी, आर्टिकल 300 ए का ये पार्ट है। शुरू शुरू में ये सेवेंथ फंडामेंटल राइट था, लेकिन फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 की मदद से इसको हटा दिया गया from the list of fundamental right. अब आप ये बताइए, जब ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 से जो सेवेंथ फंडामेंटल राइट था राइट टू प्रॉपर्टी जब ये हटाया गया, उस टाइम पर हमारे देश के पीएम कौन थे? और आपको ये भी बताना है फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट के टाइम पर हमारे देश के पीएम कौन थे। ये दोनों ऐसा माना जाता है कि राइट्स और ड्यूटीज जो है वो इनडिस्पेंसिबल है, आपस में जुड़े हुए हैं, एक दूसरे से अलग करके अलग अलग लेंस से इनको नहीं देखा जा सकता।
तो लेकिन फिर भी ऐसा माना जाता है कि फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं उनको एक ही तराजू में रखा हुआ है, लेकिन फिर भी फंडामेंटल राइट्स का जो है वजन वो ज़्यादा दिखता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे आ, क्या कहते हैं आसपास की सोसाइटी में, और जो ड्यूटीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा पीछे चली गई हैं। इसका एक एग्जाम्पल जो है वो राइटर हमें देते हैं, जैसे राइट टू लाइफ और freedom of speech and expression, ये अक्सर फोकस में रहते हैं न्यूज़ में, हर जगह आर्टिकल्स में, एडिटोरियल्स में आपको हर जगह देखने को मिल जाएंगे। लेकिन फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात कोई करता ही नहीं है। जैसे अक्सर एक टर्म आपको बस देखने को मिलती है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, लेकिन एक आ, सामने के तरीके से क्या आपको जो जैसे fundamental duties as it is जैसे मेंशन है, अब जैसे right to life and freedom of speech and expression ये क्रिस्टल क्लियर वर्ड में मेंशन है फंडामेंटल राइट्स के कंसेप्ट में, लेकिन फंडामेंटल ड्यूटीज में इतनी सारी जो हमारी ड्यूटीज हैं उसकी कोई बात ही नहीं करता, बहुत कम बात उसके बारे में करी जाती है। तो हालांकि दोनों ज़रूरी हैं, लेकिन फिर भी जो ड्यूटीज़ हैं वो ऐसा दिखता है कि वो पीछे चली जा रही हैं। राइट्स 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 सिर्फ जो है वो आपको फोर फ्रंट पे देखने को मिलते हैं, जबकि जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं ऐसा राइटर का कहना है कि वो बैकग्राउंड में जा चुकी हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक में जो है हमसे बात करी जाती है कि हमें राइट्स और ड्यूटीज़ जो है वो अलग-अलग करके नहीं देखना चाहिए, क्योंकि दोनों जो हैं एक दूसरे के साथ ही एग्जिस्ट करते हैं। तो अगर हम लोग दोनों को एक ही लेंस से देखें, यानी कि फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को अगर हम लोग साथ में लेकर देखें तो इसके बेनिफिट्स क्या मिलेंगे हमें। तो सबसे बड़ा बेनिफिट तो हमें ये मिलता है कि दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, उनको अलग देखने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि हर एक जो राइट है, हर एक जो फंडामेंटल राइट है वो एक पर्सन के ऊपर एक ऑब्लिगेशन पुट करता है कि वो दूसरों के राइट्स को भी रिस्पेक्ट करे। अब अगर ये ऑब्लिगेशन जैसा कोई वर्ड है तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि अगर आपके पास कोई राइट है तो आप दूसरों को भी उनका राइट एंजॉय करने दो, ये एक तरीके से आपकी ड्यूटी हो गई। इसका एग्जाम्पल जैसे ये है कि मीडिया में अक्सर जो है मीडिया वाले डिमांड करते हैं कि हमारे पास फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ठीक है, हम कुछ भी दिखा सकते हैं, किसी के बारे में कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन भैया आप अपनी ड्यूटी भी तो रिकॉग्नाइज करोगे ना, आप दूसरों की प्राइवेसी को तो हार्म नहीं करोगे ना, आप किसी के घर में जाकर कुछ भी जो है वो वीडियो फुटेज या उसकी जो है रेपुटेशन को हार्म तो नहीं कर कर रह जाओगे ना, तो ये आपकी ड्यूटी है। माना कि आपके पास freedom of speech and expression एक फंडामेंटल राइट है and you are the fourth pillar of the democracy, लेकिन स्टिल आप दूसरे की प्राइवेसी को हार्म नहीं कर सकते, क्योंकि पर्सन की प्राइवेसी, अब तो ये भी एक फंडामेंटल राइट है, तो आप अपने फंडामेंटल राइट को एंजॉय करते हुए दूसरों के राइट को कैसे हार्म पहुंचा सकते हो। तो यहाँ पर बीच में कंसेप्ट आ जाता है जो इन दोनों के बीच में एक लक्ष्मण रेखा का काम करता है, जो है ड्यूटी। ठीक है, तो पहला हमने पढ़ा कि दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो अलग देखने की जरूरत है ही नहीं। ठीक है, दूसरा पॉइंट, इंडिविजुअल की लिबर्टी जो है ना वो इम्यूनाइज हो जाती है, मतलब उनको इम्यूनिटी मिल जाती है। इस पॉइंट का क्या मतलब है, जैसे रूल ऑफ लॉ जो है वो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये देखना कि हर कोई जो है कानून के अकॉर्डिंग काम करे और कानून के दायरे में काम करे, कानून का उल्लंघन कोई भी ना करे, वरना स्टेट को जो है एक्सटर्नल एनफोर्समेंट यानी कि पुलिस और लॉ का जो है वो सहारा लेना पड़ेगा, लॉ एंड पुलिस का सहारा लेकर इंडिविजुअल से फिर वो ज़बरदस्ती वो वाला काम करवाया जाएगा अगर वो लॉ को तोड़ता है, कानून को तोड़ता है, रूल ऑफ लॉ के प्रिंसिपल को वॉयलेट करता है। लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये तो चलो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, स्टेट अगर देखे, लेकिन हर कोई अगर इंडिविजुअल अपनी प्राइवेट जो पर्सनल लेवल पर अगर जो है ड्यूटीज़ को अगर समझ ले, फंडामेंटल ड्यूटीज़ का पालन कर ले, तो स्टेट को, स्टेट का दो काम हो जाएगा। एक तो जो लॉ को अपहोल्ड करने की उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी हो जाएगी, और दूसरा उसे एक्सटर्नल एनफोर्समेंट जैसे कि पुलिस और लॉ का सहारा लेना ही नहीं पड़ेगा, तो सोसाइटी एक तरीके से पीसफुल हो जाएगी। आप समझ गए? जैसे अब लॉ को तो सिटीजन पर्सनल लेवल पे जाके जो है सिर्फ फॉलो कर सकता है, उसको एनफोर्स नहीं कर सकता। उसको एनफोर्स करवाने का काम स्टेट का है, यानी कि सरकार का है, नेशनल गवर्नमेंट का है, स्टेट गवर्नमेंट का है। लेकिन अगर हर कोई इंडिविजुअल जो है अपने राइट्स के साथ साथ अपनी ड्यूटीज को भी जो है ये देखता है, समझ कर चलता है, तो सोसाइटी में किसी प्रकार का वॉयलेंस और कुछ फैलेगा ही नहीं। इसका मतलब लॉ का जो है पालन अपने आप हो रहा है, और जब लॉ का पालन अपने आप हो रहा है तो ज़बरदस्ती स्टेट जो है वो एक्सटर्नल एनफोर्समेंट का यूज़ करेगी क्यों? प्रॉब्लम जब है ही नहीं सोसाइटी में, तो स्टेट को जैसे पुलिस, लॉ, आर्मी, इन सब की ज़रूरत पड़ेगी नहीं किसी भी चीज़ को एनफोर्स करवाने के लिए। तो ये है कि इंडिविजुअल की लिबर्टी जो है इम्यूनाइज हो जाती है अगर राइट्स और ड्यूटीज़ का साथ में पालन करा जाए। अगला, अगर फंडामेंटल राइट्स और ड्यूटीज़ को अगर एक साथ जो है बैलेंस करके अगर कोई चलता है तो उससे पीस और हार्मनी जो है सोसाइटी में वो प्रमोट होती है। ये वाला पॉइंट ऊपर वाले से ही मैच करता करता हुआ है। तो इससे क्या होता है, जब कोई अपनी ड्यूटीज़ को जो है राइट्स के साथ बैलेंस करके रखता है तो एक तरीके से लोगों का कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट होता है एक दूसरे के साथ। मान लो कि मैं एक इंडिविजुअल हूँ और मैं दूसरे की प्राइवेसी को, उसके राइट्स को, कि उसको भी बोलने का हक है, इन सारी बातों को अगर मैं रिस्पेक्ट करता हूँ तो एक प्रकार से मैं अपनी ड्यूटी निभा रहा हूँ अपने फेलो ह्यूमन बीइंग के साथ। तो इससे एक डेफिनेटली एक कल्चर ऑफ पीस और हार्मनी जो है वो प्रमोट होगा और वॉयलेंस होगा नहीं जब हर किसी को इस तरीके के राइट होंगे और वो अपनी ड्यूटीज़ का पालन करेगा। और जब हर कोई इंडिविजुअल्स लेवल पे करेगा तो वॉयलेंस की कोई बात उठती नहीं है, और होगा भी तो बहुत कम लेवल पर होगा, जिसको स्टेट जो है बिल्कुल आराम से जो है अपने मैकेनिज्म्स का यूज़ करके टाल सकता है उन वॉयलेंस को। कहने का मतलब ये है, एग्जांपल यहाँ पर देखिए, अगर कॉन्स्टिट्यूशन से कोई जो है कॉन्स्टिट्यूशन के रूल्स रेगुलेशंस का, उसके इंस्टीट्यूशन का पालन करता है, अपनी फंडामेंटल ड्यूटी को निभाता है, उसकी वजह से पीस और हार्मनी जो है वो सोसाइटी में इंक्रीज होता है। और इससे ये कहना कि हमारी इंडिया, हमारी इंडिया की सोसाइटी बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, तो डाइवर्स सोसाइटी में अक्सर जो है आ, जो है नोक झोंक बनी रहती है, जो डिफरेंसेस हैं वो एग्जिस्ट करते रहते हैं, कम्युनिटीज़ के बीच में लड़ाइयाँ जो हैं वो कॉमन होती हैं। तो ये चीज़ जो होगी हम कह सकते हैं कि नहीं, ये कॉमन नहीं है, हमारी सोसाइटी में पीस और हार्मनी जो है वो इसलिए एग्जिस्ट करती है क्योंकि हमारे देश के जो नागरिक हैं वो अपने राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में बैलेंस करना जानते हैं, पहचानना जानते हैं उनको, ठीक है। तो हमारा एक प्लूरलिस्टिक नेचर जो है सोसाइटी का, हमारी सोसाइटी वाइब्रेंट बनकर निकलेगी, और जो हमारा प्लूरलिस्टिक नेचर है सोसाइटी का, यानी कि हमारी सोसाइटी में जिस प्रकार से जो डाइवर्सिटी एग्जिस्ट करती है, religion, race, caste, sex, place of birth, linguistic diversity, इन सब में हम लोग बैलेंस एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर सकते हैं और वायलेंस किसी भी प्रकार का टाला जा सकता है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली सोसाइटी में हार्मनी, भाईचारा, पीस और शांति व्यवस्था जो है वो बरकरार रहेगी। उसके बाद अगर इंडिविजुअल जो है वो अपने राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में बैलेंस करना सीख जाता है तो स्टेट भी अपनी ड्यूटी जो है वो ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर सकती है। ये वाला पॉइंट बहुत इंटरेस्टिंग है। अक्सर दोस्तों देखिए, हम लोग क्या है कि कंप्लेन करते रहते हैं कि सरकार ये नहीं करती, सरकार हमारे लिए वो नहीं करती, सरकार जो है उसको हम लोग इतना टैक्स पे करते हैं, ये पे करते हैं, लेकिन फिर भी सरकार जो है डेवलपमेंटल स्कीम्स वगैरह में धांधलेबाजी होती है सरकार की तरफ से, उसके इंस्टीट्यूशन अच्छे से काम नहीं करते हैं। तो देखिए, लोगों के सपोर्ट के बिना सरकार जो है, स्टेट जो है वो वैसे भी कुछ नहीं कर सकती है। एक एग्जाम्पल देखिए, अगर जनता की एजुकेशनल न्यूट्रिशन नीड्स को अगर फुलफिल करना है तो स्टेट को ऐसे पेरेंट्स और इंडिविजुअल्स के सपोर्ट की जरूरत है, एक तो इस फील्ड में, और दूसरा हर एक नागरिक की। ये नहीं कि एक करोड़ लोगों में से सिर्फ जो है पांच लाख लोग टैक्स दे रहे हैं जो कि टैक्स की कैटेगरी में आने के लिए एलिजिबल हैं, सबको टैक्स जो है दोस्तों वो पे करना पड़ेगा, तभी तो सरकार के पास पैसा, पैसा पहुंचेगा, और सरकार के पास जब पैसा पहुंचेगा तो वो भी एक इफेक्टिव तरीके से जो है गवर्नेंस को इंश्योर कर सकेंगे। लास्ट पॉइंट, अगर कोई राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में बैलेंस करना सीख जाता है तो उसकी वजह से सोसाइटी में जो नैरो ईगोइज्म जो एग्जिस्ट करता है वो दूर हो जाता है। ये पॉइंट भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है, अच्छा पॉइंट है। देखिए, हम लोग अक्सर बात करते हैं कि सब लोगों को मिलकर रहना चाहिए और दूसरे के राइट्स की जो है हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए, लेकिन इसको ओवरकम करने के लिए सबसे बड़ी बाधा जो आती है ये आती है कि हर पर्सन आज के टाइम में सिर्फ अपना अपना देखता है। सेल्फिशनेस बहुत है लोगों के बीच में, जिसकी वजह से ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो है वो होते हैं और होते भी हैं। तो हम लोग आंखें फेर लेते हैं, अवॉइड कर लेते हैं कि हाँ छोड़ो, हमारा मुद्दा थोड़ी ना है, हमारे ऊपर थाम थोड़ी ना है, हमारे फैमिली का मेंबर थोड़ी ना है, आंख फेर के लोग चले जाते हैं। तो एक बुक है दोस्तों, the principle of duty, ये लिखी थी गिसेपी मजीनी ने। इन्होंने इस बुक में ये कहा था कि थ्योरी ऑफ हैप्पीनेस एक ऐसी थ्योरी है जो कि एग्जिस्टेंस के लिए, इंसान के जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस थ्योरी की मदद से सिर्फ और सिर्फ ऐसा ही पर्सन पैदा हो सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा ईगो भरा हो, जिसमें बहुत ज़्यादा सेल्फिशनेस भरी हो, वो अपने बारे में ही सोचे, ठीक है। क्योंकि हैप्पीनेस की थ्योरी का मतलब क्या है कि मुझे बस मेरी खुशी मिल जाए, बाकी जाए भाड़ में, ठीक है। तो हैप्पीनेस की थ्योरी जो है वो एक प्रिंसिपल के साथ साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट करनी चाहिए, जिसमें आप अपने आप को इंप्रूव करो, अपना सेल्फ सेक्रीफाइस के प्रिंसिपल को जो है वो क्या कहते हैं डेवलप करो अपने अंदर, और ये भी देखो कि मैं फेलो मैन, मतलब दूसरे जो इंसान हैं समाज में जो रह रहे हैं, आपके भाई बहन जिनको आप मानते हो, तो आप हर एक इंसान को जो है उनके साथ यूनाइट होने की कोशिश करो, सेल्फ सेक्रीफाइस के प्रिंसिपल को फॉलो करो, और ये जो प्रिंसिपल है ये यही है आपकी ड्यूटी। तो एक प्रकार से आप ये कह सकते हो कि इस बुक में ये बताया गया है कि आपके जो राइट्स हैं, आपके जो कर्तव्य हैं, वो आपकी ड्यूटीज़ के साथ ऐसे एग्जिस्ट करते हैं कि आप सिर्फ अपना अपना भला मत सोचो, आप जो दूसरे सोसाइटी में जो फेलो ह्यूमन बीइंग्स रह रहे हैं, आप ये भी रिकॉग्नाइज करो कि आपकी ड्यूटी उनके प्रति भी बनती है। ऐसा ना हो कि आप अपनी हैप्पीनेस देखते देखते किसी का हार्म कर बैठो कि हाँ भाई मेरा काम तो हो गया, मेरे को मेरी खुशी तो मिल गई, दूसरे जाए भाड़ में। इस प्रकार से आपकी थिंकिंग नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है, ये वाली बात दोस्तों थोड़े सा ये वाला पॉइंट ना फिलोसफिकल है कि आपको ना एक तरीके से जो सेल्फिशनेस है ना उसको ओवरकम करना पड़ेगा। और ह्यूमन राइट्स वायलेशन अगर कहीं होते हैं मान लो कि, तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाओ, उसको अवॉइड मत करो, आप नजरें मत फेरो उससे, ठीक है। कि अगर किसी के साथ कुछ गलत होता हुआ देख रहे हो, कोई बात नहीं, आप आवाज़ उठाओ। एक आवाज़ उठाना भी, एक किसी को सपोर्ट देना भी एक तरीके से सामने वाले के अंदर हौसले और जज्बे जो है वो पैदा कर देता है। वो डिफिकल्ट सिचुएशन से हो सकता है ओवरकम हो सके। तो राइट्स और ड्यूटीज़ अगर इस प्रकार से फॉलो होती हैं तो जो नैरो इगोइज्म जो एग्जिस्ट करता है कि हर एक पर्सन अपना अपना सोचता रहता है, ये अवॉइड होगा, ठीक है। अब कुछ इशूज़ भी हैं दोस्तों कि जब हम लोग राइट्स और ड्यूटीज़ को अलग अलग करके देखने लगते हैं तो कुछ इश्यूज भी हैं इससे रिलेटेड। जैसे सबसे पहला इशू है डिफरेंस ऑफ नेचर। देखो जो राइट्स हैं, बड़े सारे राइट्स जो हैं वो ह्यूमन बींग्स के साथ बाय बर्थ जो है उनके साथ आते हैं। जैसे फ्रीडम के प्रिंसिपल को और लिबर्टी के प्रिंसिपल को हम लोग फर्स्ट डे से फॉलो करते हैं अपनी लाइफ में कि हाँ भाई हमें आज़ादी चाहिए, आज़ादी चाहिए, इस चीज़ के लिए हर कोई रोता रहता है। लेकिन ड्यूटीज़ जो है वो कैपेबल इंडिविजुअल्स ही परफॉर्म कर सकते हैं। राइट्स तो चलो आपके साथ बाय बर्थ चले आए, लेकिन ड्यूटीज़ जो है ज़रूरी नहीं आपके साथ बाय बर्थ से जुड़े हो। जैसे अब एक ड्यूटी है कि विमेन की आप रिस्पेक्ट करो, विमेन की डिग्निटी को प्रमोट करो। अब ये चीज़ किसी के मन में भी तो होनी चाहिए ना कि हाँ मुझे औरतों की डिग्निटी को इंश्योर करना है, जो है विमेन की डिग्निटी को इंश्योर करने के लिए मैं कोई भी कदम उठा सकता हूँ, मैं सेल्फ सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हूँ। अब ये चीज़ जो है वो बाय बर्थ सब में थोड़ी ना होगी ए टू जेड इंडिविजुअल में, लेकिन पर्सनल लिबर्टी की जहाँ तक बात आए वो हर इंडिविजुअल को चाहिए, फ्रीडम हर एक इंडिविजुअल को चाहिए, हर तरह की फ्रीडम चाहिए। लेकिन एक ड्यूटी कि नेशनल मॉन्यूमेंट्स को खराब मत करो, एनिमल्स के प्रति प्यार रखो, नेशनल पार्क्स, रिवर्स, लेक्स वगैरह को उनकी आ, क्या कहते हैं क्लीनलीनेस को इंश्योर करो, ठीक है। लेकिन ये वाली चीज़ हर किसी में नहीं होती, ठीक है। आप फ्लोरा फौना एनवायरनमेंट से प्यार करना, वेमेन की डिग्निटी को इंश्योर करना, ये वाली बातें जो होती है मन से आती हैं, तो इसके लिए केपेबल इंडिविजुअल्स की जरूरत होती है। और यहाँ पर एक क्लैश आ जाता है कि राइट्स और ड्यूटीज के बीच में, जब किसी के मन से ही वो ड्यूटी नहीं आ रही है तो आप कैसे उसको जबरदस्ती करवा लोगे। फिर दोस्तों एक बात एक और है कि स्टेट जो है वो हमेशा कंप्लेंट ना करे कि इंडिविजुअल अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहा। अरे भाई आप ये भी तो इंश्योर करो ना, आप ये देखो कि राइट्स जो है, ऐसा माना जाता है बहुत जगह पर ऐसी सिचुएशन होती है कि राइट्स जो है वो पहले आते हैं ड्यूटी से। वैसे तो दोनों इक्वल हैं, लेकिन राइट्स कभी कभार किसी सिचुएशन में सबसे पहले अगर राइट्स ना होना, अगर राइट्स इंश्योर ना होना, तो ड्यूटीज कैसे भी इंश्योर नहीं हो सकती है। जैसे राइट टू एजुकेशन जो है ये एक राइट है, लेकिन अगर कोई इंडिविजुअल इस राइट से वंचित रह जाता है, उसको ये नहीं मिलता, तो आप कैसे उससे एक्सपेक्ट कर लोगे? क्योंकि शिक्षा तो आपको बहुत कुछ चीजें सिखाती है समाज से रिलेटेड, फिर आप कैसे इंश्योर कर लोगे कि वो वो पर्सन बड़े होकर सोशल जस्टिस, जेंडर इक्वालिटी, इन सब प्रिंसिपल्स को वो है फॉलो करे।
तो अगर किसी इंडिविजुअल को बेसिक डिग्निटी और अपने राइट्स जो है बचपन में ना मिले हों तो वो दूसरों के राइट्स जो हों वायलेट हो रहे हैं तो वो देखता रहेगा आराम से खड़ा हुआ, क्योंकि उसको भी वो राइट्स नहीं मिल रखे हैं। और उसको पहली बात है राइट टू एजुकेशन जैसा अगर राइट नहीं मिल रखा है तो वो क्या फॉलो करेगा, क्या मानेगा, क्योंकि एक जो पढ़ा लिखा व्यक्ति होता है उसको तो समझाना बहुत आसान होता है, लेकिन आप भी जानते होंगे गवार व्यक्ति से आप आर्ग्यूमेंट पे आर्ग्यूमेंट करते चलो, उसके पास हर चीज़ का रीजन होता है, क्योंकि वो साइंटिफिक बेसिस पे बात करना जानता ही नहीं है। तो राइट्स जो है वो ड्यूटी से पहले आते हैं, तो राइट्स को इंश्योर करवाना भी स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उसके बाद दोनों का अलग-अलग लीगल स्टेटस है। यहां पर भी एक हमें क्लैश देखने को मिलता है। जैसा कि आप जानते होंगे जो राइट्स होते हैं वो जस्टिशिएबल होते हैं। कहने का मतलब है अगर, अगर आपका राइट्स का उल्लंघन होता है, फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन होता है, पावर्स तो आपके पास यहां तक भी हैं कि आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आप डायरेक्टली हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो ड्यूटीज होती है वो नॉन एनफोर्सेबल होती है। कहने का मतलब है अगर इनको कोई फॉलो नहीं कर रहा तो आप कोर्ट नहीं जा सकते और कोर्ट जो है आदेश नहीं कर सकता कि पर्सन को जो है ये ड्यूटी फॉलो करवाओ ही करवाओ। लेकिन फंडामेंटल राइट्स को फॉलो करवाने के लिए कोर्ट आदेश दे सकता है, जिसको हम लोग कहते हैं रिट्स। जो ड्यूटीज हैं वो सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल इश्यूज को इंटरप्रेट या गाइड करने के लिए काम आती है। जैसे किसी केसेस में कि, अ, AIIMS student union, AIIMS student union versus AIIMS 1983 case के मतलब सीटों के रिजर्वेशन देना है, मेडिकल, अ, जो है इंस्टीट्यूशन में सीट्स बढ़ानी है या कुछ बढ़ानी है, तो ड्यूटीज जो है ये जो ये नॉन एनफोर्सेबल है। लेकिन जो राइट्स हैं वो क्या कहते हैं आपके एनफोर्सेबल है, और ऐसा सुप्रीम कोर्ट का भी मानना है। ये सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में बोला हुआ है कि ड्यूटीज एनफोर्सेबल हैं, ये सिर्फ और सिर्फ काम आती हैं, आ, जो लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज होते हैं उसको गाइड और इंटरप्रेट करने के लिए। तो इस केस का नाम भी आप याद रख सकते हैं कि जब भी आपको फंडामेंटल राइट्स, ड्यूटीज और इसका अगर क्वेश्चन आए बैलेंस करने को, तो आप इस जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट की यूज कर सकते हैं, आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, उसके बाद जो ड्यूटीज हैं अगर उनका पालन ना हो तो स्टेट एक प्रकार से स्टेट को बहाना मिल जाता है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचने का। कहने का मतलब यह है कि रूल ऑफ लॉ का प्रोटेक्शन देखना और ह्यूमन राइट्स को इंश्योर करना ये एक स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इसके लिए सरकार के पास कॉन्स्टिट्यूशन की, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पर एक स्पेशल पावर्स भी हैं, कुछ कानूनों का जो है पालन भी सरकार जो है करवा सकती है, पुलिस फोर्स वगैरह का यूज करके, लॉज का यूज करके। लेकिन सरकार जो है इस चीज को बहाना कभी कभार ना समझे कि, अ, इंडिविजुअल्स ने क्योंकि राइट्स को जो है वो फुलफिल नहीं करा इसलिए, अ, हम लोगों ने राइट्स को जो है वो एनफोर्स भी नहीं करवाया। कहने का मतलब ये है कि नॉन फुलफिलमेंट ऑफ ड्यूटीज उसको आप रीजन की तरह यूज नहीं कर सकते कि राइट्स का भी एनफोर्समेंट इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ड्यूटीज जो है उसका भी पालन नहीं हुआ था सिटीजन्स की तरफ से। अरे नहीं भाई, चाहे ड्यूटीज भले ही जो है सिटीजन्स फॉलो ना करें और वो फॉलो ना भी करें तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये वैसे भी नॉन एनफोर्सेबल है, आप भी कोर्ट नहीं जा सकते, वो भी कोर्ट नहीं जा सकते। लेकिन राइट्स को जरूर इंश्योर करवाओ अगर आपको हारमोनियस और पीसफुल सोसाइटी अगर इंश्योर करनी है तो। नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट दोस्तों, ये थोड़ा सा अजीब पॉइंट है, ये यूज करने लायक नहीं है वैसे भी एग्जाम के अंदर। Risk of subordination. Democratic governance में या डेमोक्रेटिक फ्रेमवर्क में होता क्या है, एक फंडामेंटल यूनिट जो होता है कॉन्स्टिट्यूशन का, आपको पता है, वो एक इंडिविजुअल को ही समझा जाता है, एक पर्सन जो है उसी के लिए सब कुछ हो रहा है, वही सब कुछ हो रहा है। लेकिन अगर इस फंडामेंटल, इस पर्सन के अगर एक जगह पर फंडामेंटल राइट्स हैं और एक जगह पर फंडामेंटल ड्यूटी है, तो ड्यूटी हमेशा दोस्तों देखिए वही फॉलो करी जाती है जो कि एक बहुत large section of the society जो है, बड़े सारा जो ग्रुप है पीपल का, वो फॉलो कर रहा हो, यानी कि कलेक्टिव will, ठीक है, एक साथ मतलब सब लोग अगर फॉलो कर रहे हो। अगर इंडिविजुअल के हम लोग इंडिविजुअल ड्यूटी पे भी फोकस करने लग जाएं, मतलब एक पर्सन को अगर हम लोग ये बोले कि तुमने फंडामेंटल ड्यूटीज का पालन नहीं करा, तो फिर आप उसके राइट्स को जो है वो डिग्रेड कर रहे हो और आप उसकी आवाज को, उसके फ्री will के कंसेप्ट को आप दबा रहे हो कलेक्टिव will के सामने, उसको सबऑर्डिनेट कर रहे हो कि मतलब सोसाइटी में सब लोग जो फॉलो करते हैं, जो ड्यूटी का पालन करते हैं, वही तुम भी करो। तो जब ऐसा पर्सन करने लगेगा तो उसके कुछ इंडिविजुअल जो फ्रीडम है वो भी तो हार्म होंगे ना उससे, ठीक है। तो आप इसकी लैंग्वेज चेंज करके इस वाले पॉइंट को लिख सकते हो। ये वाला पॉइंट वैसे ठीक नहीं है क्योंकि इसकी लैंग्वेज बेकार है यहाँ पर जो यूज कर रखी है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अब नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों बड़ा इंटरेस्टिंग है। वेग और सब्जेक्टिव नेचर जो होता है, ये भी एक तरीके से क्लैश का पॉइंट बनता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हमारी एक फंडामेंटल ड्यूटी अभी हमने देखा था ऊपर हमसे कहती है कि हमें जो है साइंटिफिक टेम्पर जो है वो डेवलप करने की जरूरत है। अब एक साइड पर इंडिविजुअल जो है वो साइंटिफिक टेम्पर जो डेवलप कर रहा है, तो दूसरी साइड पर अगर वो इंडिविजुअल साइंटिफिक टेम्पर को जो है इंपॉर्टेंस दे रहा है, तो ऑब्वियस ही बात है जो भी गलत धारणा या फिर जो भ्रम जो एग्जिस्ट करता है एक तरीके से कि आप जो है ईविल शक्तियों में मानते हो, डेविल शक्तियों में मानते हो, भूत प्रेत में मानते हो, पर्सन इन सबसे बाहर निकलकर एक साइंटिफिक टेम्पर जो प्रिंसिपल्स को जो है वो फॉलो कर रहा है। लेकिन हमारे देश के क्या रिलीजियस प्रिंसिपल्स आज इतने मॉडर्न हैं क्या कि वो इन सब चीज़ों को माने, साइंटिफिक प्रिंसिपल्स को माने? आज भी आप अपने घर के सामने अगर चाहे फरारी लगा दो या कोई भी गाड़ी लगा दो, तो उसको सबसे पहले ऐसे माना जाता है कि आप उस पर सबसे पहले तिलक करो, आप नींबू लगाओ, आप नारियल फोड़ो, ठीक है, मंदिर जाकर उसकी पूजा करवाओ। तो ये साइंटिफिक टेम्पर एक साइड पे डेवलप करना और पुराने रिलीजियस प्रिंसिपल्स को छोड़ देना, ये एक तरीके से क्लैश पैदा करता है, क्योंकि रिलीजियस प्रिंसिपल्स हमारी सोसाइटी में, रिलीजन इतना बड़ा टॉपिक है, इतनी गहराई से लोगों के दिमाग में और सोसाइटी के रूट्स में जड़ा हुआ है कि रिलीजियस प्रिंसिपल्स जहां पर आते हैं तो वहां साइंटिफिक टेम्पर नहीं होता। जब साइंटिफिक टेम्पर आएगा तो वहां पर रिलीजियस प्रिंसिपल्स जो है उनका सेक्रीफाइस होगा। तो जब ऐसा कुछ होगा तो क्लैश आएगा और हो सकता है कि इंडिविजुअल को ही जो है वो सोसाइटी में विक्टिम बना दिया जाए इन बेसिस पर। तो एक प्रकार का वेक और सब्जेक्टिव नेचर भी होता है राइट्स और ड्यूटीज़ के बीच में, और स्पेशली फंडामेंटल ड्यूटी का, जैसा कि मैंने आपको बताया कि साइंटिफिक टेम्पर जो है पर्सन को डेवलप करना है, ठीक है। लेकिन फिर भी हमारी सोसाइटी आज भी इतनी मॉडर्न नहीं है कि आप पूरी तरीके से हर हर एक चीज़ को जो है साइंटिफिक टेम्पर टेम्पर के साथ जोड़ जोड़ कर जो है आप रिलेट करने लग जाओ, क्योंकि आज भी जो लोग हैं अंधविश्वास में काफ़ी ज़्यादा हमारे देश में मानते हैं। जैसे एक और एग्जांपल ले, ले लीजिए कि ट्यूसडे को नाखून नहीं काटना, थर्सडे को बाल नहीं कटवाना, ठीक है, सैटरडे को ये करना है, तो या फिर ये क्या कहते हैं नींबू मिर्ची के ऊपर जो है पैर नहीं रखना, काली बिल्ली अगर रास्ता काट गई तो ऐसे होगा। अब ये सारी चीज़ें क्या एक ही बार से क्या हटाई जा सकती हैं क्या? और अगर फैमिली का पाँच लोग रह रहे हैं और एक इंडिविजुअल जो है वो साइंटिफिक टेम्पर पे अगर विश्वास भी कर रहा है तो उसको आप जानते हो सोसाइटी कैसे कैसे ताने देती है कि हाँ कुछ ज़्यादा ही पढ़ ली है तुम तो ज़्यादा ही अंग्रेज़ हो गए हो, ठीक है, तुम्हें क्या समझ है, हमारे जो है पूर्वज लिख कर गए थे ये वाली चीज़ और ये चीज़ फॉलो होती है। तो एक प्रकार से इंडिविजुअल के अंदर भी देखिए दोस्तों इन सब बातों की वजह से क्लैश जो है वो पैदा होता है। I hope आप रिलेट कर पाए होगे इस पॉइंट को इंडियन सोसाइटी के एक्सपीरियंसेस से। वे फॉरवर्ड में दोस्तों हम लोग इस डिस्कशन के बेसिस पर इतना बोल सकते हैं कि बेसिक ह्यूमन राइट्स और डिग्निटी को इंश्योर करने के लिए एक बैलेंस जो है वो ज़रूरी होना चाहिए अगर uh, हम लोग चाहते हैं कि राइट्स और ड्यूटीज़ का जो है इक्वल एप्लीकेशन हो। तो सबसे पहला पॉइंट है स्टेट जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसको एक्सेप्ट करे कि भले ही चाहे ड्यूटीज़ जो हैं सिटीजन्स के द्वारा फॉलो प्रॉपर तरीके से नहीं करी जा रही हैं, लेकिन आप इसको बहाना मत बनाओ कि हम इस वजह से ह्यूमन राइट्स को प्रमोट नहीं करवा सके और प्रोटेक्ट नहीं करवा सके। आपको करवाना चाहिए, आप अपनी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाओ जो कि रूल ऑफ लॉ को निभाना, राइट्स को इंश्योर करवाना आपकी जिम्मेदारी है। उसके बाद हर एक सिटीजन जो है उसके पास मिनिमम कोर राइट्स हों जो कि इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स होते हैं, वो इंश्योर करवाए स्टेट, ठीक है। और इंडिपेंडेंट ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशन जो हो वो मॉनिटर करें स्टेट के इंस्टीट्यूशंस को, जैसे पुलिस, जुडिशरी, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो है कि पर्सन के ह्यूमन राइट्स जो है वो प्रोटेक्ट हो और वॉयलेशन जो वॉयलेशन हो रहा है राइट्स का वो प्रिवेंट हो किसी भी तरीके से। उसके बाद डेमोक्रेसी की जड़ें जो हैं उसको और मजबूत बनाने की आवश्यकता है ताकि फंडामेंटल इशूज जैसे हमारी सोसाइटी के अंदर जो एग्जिस्ट करते हैं, इनइक्वालिटी, इंटॉलरेंस, कास्ट के बेसिस पर, रिलीजन के बेसिस पर, कलर के बेसिस पर, रीजन के बेसिस पर, इन सबको दूर करा जा सके ताकि इंडिविजुअल के राइट्स जिनका सबऑर्डिनेशन होता है कि एक पर्सन के राइट्स जो हैं वो दबकर रह जाते हैं एक कलेक्टिव बिल के सामने, जैसे कि हमने ऊपर देखा था, और इससे एक जो है ड्यूटीज़ को मैक्सिमाइज करने की पॉसिबिलिटीज़ के इंडिविजुअल अपनी ड्यूटीज़ को भी फुलफिल करे, ये भी इंश्योर हो सकती है अगर हम लोग डेमोक्रेसी को सही वे में जो है वो फॉलो करें। ये वाला पॉइंट तो दोस्तों आपको हर जगह देखने को मिल जाएगा, कॉमन पॉइंट है। उसके बाद एक बेसिक चार्टर जो है हमें लोगों के लिए डेवलप करने की आवश्यकता है और लोगों को जागरूक बनाने की भी आवश्यकता है, जिससे उनके अंदर एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी आए। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का मतलब क्या कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स को फॉलो करने की आवाज़ दिल से आए और वो एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने। जैसा यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स जो है आर्टिकल 29 क्लॉज 1 उसका ये कहता है कि कोई भी सोसाइटी में एक इंडिविजुअल की जो फ्री और फुल डेवलपमेंट है उसकी पर्सनैलिटी की, वो तभी पॉसिबल है जब हर एक पर्सन अपनी ड्यूटी की जिम्मेदारी जो है इस प्रकार से निभाए, अपनी जिम्मेदारी समझे कि उसकी सोसाइटी की तरफ भी, अपनी कम्युनिटी की तरफ भी कुछ जवाबदेही बनती है। हर एक इंडिविजुअल जब इंडिविजुअल अपने खुद के लेवल पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीख जाएगा तो वो अपनी पर्सनैलिटी को फ्री और फुल तरीके से जो है वो डेवलप कर सकता है। तो दोस्तों ये आज हमने बात करी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कि किस तरीके से जो है राइट्स और ड्यूटीज़ का बैलेंस जो है आपको देखने को मिलता है। तो मेन से रिलेटेड सभी एस्पेक्ट जो है आपको वो देखने को मिल गए हैं। और प्रीलिम्स के लिए आपका एक ये वाला चार्ट जो है फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड जो कि पार्ट थ्री का है ये, और इसके अलावा आपको ये वाला, अ, जो पार्ट फोर है फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है ये आपको देखने को मिला, ये प्रीलिम्स से रिलेटेड है। बाकी सारा आर्टिकल जो है आपका इसमें मेन से रिलेटेड है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ना, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर आपको देखने को मिलते रहेंगे एग्जाम के अंदर कि फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बीच में बैलेंस, अ, क्या कहते हैं क्रिएट करो, डिफरेंसेस बताओ, फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपीज के बीच में जो है बैलेंस वो बताओ। तो ये सारी एस्पेक्ट जो है ना इंपॉर्टेंट है, ये आपको बार बार पता होना चाहिए। ये थोड़ा सा मेंस ओरिएंटेड और एनालिटिकल पार्ट हो जाता है, लेकिन हम इन सारे एस्पेक्ट्स को जो जो आर्टिकल्स आते रहेंगे हम डिस्कस करेंगे। जो भी बातें मैंने आपसे कमेंट बॉक्स में पूछी है प्लीज़ आप उसका आंसर देना। तो आज की डिस्कशन में दोस्तों इतना ही। आई होप दोस्तों आपको मज़ा आया होगा। इसी प्रकार से हम लोग Vision IAS की जो मैगजीन है उसको कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कवर करते रहेंगे। तो thank you, thank you very much for discussion.